हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel become flashing expert में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि मेरे पास एक रेडमी कंपनी का फ़ोन आया हुआ है और जिसका मॉडल नंबर है Redmi Note 10। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, इसका मैं मॉडल नंबर आपको दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे एम टू वन इस तरीके से इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है दोस्तों यहाँ पे। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप Redmi Note 10 का एफ आर पी लॉक कैसे बाईपास कर सकते हैं और जिसका M I U I version है 12। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए कोई भी स्किप का बटन नहीं है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के के बाद यहाँ पे इस तरीके का एरर शो हो रहा है। तो आज आपको मैं बताऊंगा कि कैसे इसका एफ आर पी बाईपास करना है बिना किसी कंप्यूटर के, बिना किसी लैपटॉप के, बिना किसी बॉक्स या फिर बिना किसी डोंगल को कैसे बाईपास करना। सबसे पहले मैं आपको इसका M I U I version दिखा दे रहा हूँ। तो आप देख रहे होंगे M I U I twelve, यहाँ पे देख लीजिए M I U I twelve है इसमें और इसका एफ आर पी बाईपास करना अब मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है और इस फ़ोन के वाईफाई वाले सेक्शन पे आकर रुक जाना है। इस वाले सेक्शन में आकर आपको रुक जाना। सबसे पहले मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि इस फ़ोन में एफ आर पी लॉक लगा भी है या नहीं, आपको एग्जैक्ट पता चल जाना चाहिए। तो सबसे पहला आपको रीज़न है कि कैसे पता करेंगे, तो आप यहाँ पे देखेंगे एक लॉक सा बना हुआ है। It means कि आपका फ़ोन एफ आर पी लॉक है या फिर लॉक प्रोटेक्टेड है। ठीक है दोस्तों, तो अब आपको मैं दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको इसका एक्चुअल तरीका बताऊंगा कि कैसे उसको बाईपास करना है। यहाँ पे देख लीजिए, आपसे पुराना पैटर्न या पिन मांग रहा है या फिर यहाँ पे यूज Google Account स्टेट करके ऑप्शन दिखा रहा है। उस पर क्लिक करने के बाद आपसे फिर से वही प्रॉब्लम दिखाएगा कि आप अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड को डालिए और एक्सेस कर लीजिए। तो मेक श्योर कि अगर आपको याद नहीं है तो आप वीडियो को पूरा देखेंगे। ईमेल आईडी और पासवर्ड याद नहीं है तो कोई भी दिक्कत नहीं, आपको इस वाईफाई वाले सेक्शन में आकर रुक जाना है और आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा ऐड ए नेटवर्क। पहले वाईफाई से फ़ोन को कनेक्ट कर लेना, ध्यान रहे अपने वाईफाई से इस फ़ोन को कनेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको ऐड नेटवर्क पे क्लिक करके कुछ भी टाइप करना, जस्ट लाइक कुछ भी इस तरीके से टाइप कीजिए। और यहाँ पे देखिए एक एरो, इस तरीके का एरर है। उसके बाद यहाँ पे जीमेल पे कुछ इस तरीके से होल्ड करके रखिए। जैसे ही होल्ड करके रखेंगे आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा और नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दें। नोटिफिकेशन पे जैसे ही क्लिक करेंगे नीचे जाएंगे, एडिशनल सेटिंग पे क्लिक कर देंगे, इस तरीके का ऑप्शन बन गया आएगा। थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए इस तरीके बैक करेंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, हेल्प एंड फीडबैक पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप हेल्प एंड फीडबैक पे क्लिक करेंगे दोस्तों, आपके सामने इस तरीके से लिखा हुआ आएगा डिस्क्राइब फॉर यूज इशू। तो यहाँ पे आप डिलीट और डिसेबल लिखा हुआ आएगा। मैं आपको यहाँ पे क्लिक करके दिखाता हूँ, ये नहीं है delete your account Google account, ये नहीं है।
आपको बैक जाना है, यहाँ पे देख लीजिए कोई भी ऑप्शन नहीं है। मैं आपको दिखाता हूँ कि उस ऑप्शन में, इस ऑप्शन में डिफरेंस क्या है। मैं आपको इसीलिए मैं आपको यहाँ पे टाइप करके बता रहा हूँ। डिलीट, डिलीट, उसके बाद आपको यहाँ पे डिलीट लिखना है और डिसेबल। जैसे ही आप लिखेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा डिलीट और डिसेबल एंड्रॉयड ऐप्स या फिर ऐप्स ऑन एंड्रॉयड। इस पर क्लिक करना डिलीट और डिसेबल पे। अब आप यहाँ पे देखें टैप टू गो, यहाँ पे आ जाना है आपको। आपको अब आपको करना क्या, स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ। यहाँ पे देखिए सो सिस्टम ऐप वाले पे क्लिक कर देंगे तो आपकी सारी सेटिंग जो है वो एनेबल हो जाएगी। तो आपको सबसे पहले सेटिंग में चले जाना दोस्तों। यहाँ पे देख लीजिए सेटिंग का ऑप्शन है और ओपन वाली बटन पे क्लिक कर देना। ओपन वाली बटन पे जैसे ही आप क्लिक कर देते हैं दोस्तों, उसके बाद आपको एड इस तरीके का ऑप्शन आएगा एक्सेसिबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी मेनू। उसमें यहाँ पे जाना है, इसको ऑन करना, अलाउ पे क्लिक कर देना है, ओके बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख लीजिए ये आइकॉन बन चुका है। यहाँ पे देख लीजिए इस तरीके से। अब आपको ओके बटन पे क्लिक करके इसको आ, बैक कर लेना है, बैक कर लेना है, बैक बैक करते चले जाना है दोस्तों आपको। अब आपको करना क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। सिंपल सा स्टेप है, बैक आपको फिर से बैक जाना और इसी वाले सेक्शन में आकर सबसे ऊपर ही हम आपको दिख जाएगा एंड्रॉयड सेटअप। यहाँ पे देख लीजिए, इसको पहले डिसेबल करना है, फोर्स स्टॉप कर देना है, बैक। उसके बाद आपको क्या करना है, एंड्रॉयड सेटअप एक आपको दिख गया है। उसके बाद आपको स्क्रॉल करना है, एंड्रॉयड सेटअप फिर से दिख जाएगा। इसको डिसेबल कर करके चेक कर लेना आपको कि डिसेबल है या नहीं। तो फोर्स स्टॉप पे क्लिक करना है, एंड्रॉयड सेटअप आ गया है। अब आपको इसको बैक कर देना। दो सेटअप दिखेंगे दोस्तों आपको एंड्रॉयड से। अब आपको कैरियर सर्विसेज पे जाना, डिसेबल करना है, फोर्स स्टॉप पे क्लिक कर देना है। ये क्लियर हो गया। उसके बाद बैक चले जाएंगे, गूगल प्ले सर्विस आपको दिख जाएगी दोस्तों। गूगल प्ले सर्विस आपको दिख जाएगी, स्क्रॉल करेंगे, ये देखिए गूगल प्ले सर्विस पे जाएंगे, डिसेबल पे क्लिक करेंगे एंड फोर्स स्टॉप पे क्लिक करके ओके कर देंगे, ये हो जाएगा क्लियर। अब आपको क्या करना, सिंपली बैक बटन पे क्लिक कर देना। ध्यान दीजिएगा, आपको बैक बटन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे इस नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। जैसे ही आप यहाँ पे देखेंगे तो just a sec checking update, just a sec checking update, बस आपको यही लगातार दिखाता रहेगा दोस्तों। अब मेन तरीका जो हमने एक्स ये ऑन करवाया था दोस्तों, देखिए ये इसको ऑन, अब इसका यूज आ गया है दोस्तों। यहाँ पे देखिए इस वाले आइकॉन पे क्लिक करके गूगल असिस्ट पे क्लिक कर देना है, इस वाली सेटिंग को ओपन करना है दोस्तों। यहाँ पे देखिए बार बार वो सेटिंग का ऑप्शन आएगा, इस तरीके का जो ऑप्शन आया था वही आएगा दोस्तों। तो आपको सेटिंग पे बार बार, तो दोस्तों मैं आप लोगों से एक बार हाथ जोड़कर विनती करना चाहूँगा कि वीडियो को अगर आप लास्ट तक का देखते तो आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी दोस्तों। ये एक बार करने पर नहीं आएगा, इस बात का आप खास ख्याल रखें। आपको जल्द ही करना होगा, जो भी एक्शन करना है, जो भी टास्क करने हैं वो तुरंत कर देने हैं, ठीक है दोस्तों। जैसे कि मैंने यहाँ पे क्लिक किया गूगल असिस्टेंट, फिर से क्लिक किया गूगल असिस्टेंट, मैं आपको इसे प्रेस करते रहना है और जैसे ही आपको यहाँ पे हो जाएगा इनेबल, मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से वो होगा। सेटिंग पे क्लिक कर देता हूँ, इस तरीके का ऑप्शन आएगा, बस जल्दी से डिसेबल को कर देंगे, वो एनेबल हो जाएगा।
इस पर क्लियर डेटा पे क्लिक करेंगे, क्लियर कैश, और उसके बाद फिर से क्लिक करेंगे क्लियर ऑल डेटा। इतना कर देने के जस्ट बाद बस आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो चुकी है दोस्तों। जैसा कि आप देख पा रहे हो ये सेक्शन आगे बढ़ चुका है। मोर एक्सेप्ट, एक्सेप्ट बटन पे क्लिक करते ही आपके सामने आगे का प्रोसीजर आ चुका है दोस्तों। अब आपको मैं सेटिंग में ले जाकर इसका मॉडल नंबर भी दिखाऊंगा और बताऊंगा कि इसमें एंड्रॉयड वर्जन कौन सा कम काम कर रहा है या फिर वर्क कर रहा है, और आगे आपको इसका सेटअप करने में क्या-क्या परेशानियां आएंगी वो भी दिखा दूंगा। स्किप बटन पे क्लिक कर दें, स्किप पे क्लिक फिर से क्लिक कर दें, एरो बटन पे क्लिक कर दें, फिर से एरो बटन पे क्लिक कर दें। इस एरो बटन पे क्लिक करते ही आपका फ़ोन बिना किसी प्रॉब्लम के, बिना किसी दिक्कत के आपका फ़ोन फाइनली पूरा खुल जाएगा। और दोस्तों मैं आप लोगों से एक चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपका फ़ोन फुल, फुल्ली खुल जाता है तो आप सेटिंग में जाइए और आराम से जाकर उस फ़ोन की सेटिंग में जाकर इस फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट कर दीजिए, ताकि जो भी सेटिंग है वो, आ, जि, जिन सेटिंगों में छेड़छाड़ हुई है वो एक्यूरेटली अपनी जगह पर सेट हो जाए और डिफ़ॉल्ट सेटिंग हो जाए। उसके बाद आप देख पा रहे होंगे जैसा कि फाइनली आपका फ़ोन खुल चुका है और बिना किसी प्रॉब्लम के आपका फ़ोन पूरी तरीके से खुल चुका है दोस्तों। तो अब आपको मैं सेटिंग में ले जाकर इसका मॉडल नंबर दिखाने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको बेहतर से नॉलेज प्रोवाइड करा सकूँ दोस्तों। सेटिंग में मैं गया, अबाउट फ़ोन में गया और आपको यहाँ पे मॉडल नंबर दिख जाएगा Redmi Note 10 Android version 11। ठीक है दोस्तों, ये है एंड्रॉयड 11, एंड्रॉयड 11 पे बेस्ड है दोस्तों। आपको यहाँ पे देखिए ऑल स्पेक्स पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे देखिए चार जी बी रैम और आपको यहाँ पे देखिए मॉडल नंबर आपको दिख रहा होगा दोस्तों। मॉडल है M two zero one K S A I, इस तरीके से यहाँ पे एंड्रॉयड का सिक्योरिटी पैच है। तो thanks, thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।